फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आप सबका अपनी इस न्यू वीडियो में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बहुत बढ़िया होंगे। OEX की लिस्टिंग आज हो चुकी है, विड्रॉल उसका स्टार्ट हो चुका है। लोगों के बहुत क्वेश्चंस आ रहे हैं कि किस तरीके से करना है, तो उसके रिगार्डिंग छोटी सी वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूं आपको। और एक्स एम्पायर ने भी यहाँ पे बायबिट पे भी लिस्टिंग अनाउंस कर दी है, ओके एक्स पे भी और बिटगेट, तीन एक्सचेंजेस तो कंफर्म हो चुके हैं। और लगभग 24 तारीख को हमारे को जो इसकी लिस्टिंग है वो देखने को मिलने वाली है फाइनल। और 17 तारीख को, यानी आज हो गई आपकी 15, दो दिन बाद इसकी जो माइनिंग है चिल फेस वाली वो भी एंड हो जाएगी। तो इसमें कंटिन्यू अपने लेवल को अपग्रेड करते रहें और फिर एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको क्लेम का ऑप्शन वगैरह भी आ जाएगा। मतलब 17 के बाद 18 19 को कभी भी आ सकता है, उसकी वीडियो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। बिना वीडियो देखे मत किया कीजिए कुछ भी, कुछ गलती हो सकती है, कई बार टोकन्स वगैरह अटक जाते हैं और उसके बाद आप अपने टोकन्स को विड्रॉल कर पाएंगे एक्सचेंजेस पे, वो सारा प्रोसेस आपको मिल जाएगा। लेकिन फिलहाल बात करते हैं OEX यानी OpenEx का। तो OpenEx को मैंने प्ले स्टोर से अपडेट करके देखा, काफ़ी लोगों ने करके देखा होगा, वहाँ पर आ, से अपडेट करने के बाद हमारे को विड्रॉल का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो मैंने आपको ये लेटेस्ट APK provide कर दी है जो कि मेरे टेलीग्राम पे है। मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कि मेरे टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कर लें और अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं है तो ज़रूर इसको ज्वाइन करके रख लें, क्योंकि यहाँ पर आपको सारी अपडेट्स, सारे कोड्स वगैरह, सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, क्योंकि हर चीज़ पर आपको वीडियो प्रोवाइड करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कई बार, ठीक है। छोटा सा अपडेट आया उसके लिए वीडियो कहाँ से प्रोवाइड करूँ, ठीक है। तो इसके लिए थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि OEX का वेट काफ़ी टाइम से हो रहा था, हालांकि रेट उतना बढ़िया नहीं निकला है, लेकिन फिर भी हम वेट करेंगे। लेकिन फिलहाल मैं आपको जो प्रोसेस बता रहा हूँ वो था विड्रॉल का। तो इस लिंक पे क्लिक करके इस APK को प्ले स्टोर से नहीं करना है आपको, APK के थ्रू इसको अपडेट कर लीजिएगा। जब आप इसको ओपन करेंगे, मतलब जब इसको आप लिंक को पैकेज इंस्टॉलर पे क्लिक करेंगे और अपडेट कर लेंगे, अपडेट करने के बाद आप इसको यहाँ से ओपन करने का ऑप्शन आएगा और इसको जब आप ओपन करेंगे तो आपके पास क्या क्या इंटरफेस आपको दिखाई देगा वो सब मैं आपको बता देता हूँ। OpenEx में ऑलरेडी सभी ने अकाउंट बनाया हुआ है, जब हमने विड्रॉल किया था तो सारा प्रोसेस इसी के थ्रू किया हुआ था, तो है ना, तो सारा प्रोसेस आपको उसी तरीके से करना है। यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन आएगा, साइन इन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे आपने जो भी पासवर्ड अपना बनाया था वो डाल दीजिएगा। पासवर्ड डालने के बाद आपका OpenEx ओपन हो जाता है कुछ इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने ऑलरेडी कोर कॉइन जो है, देखिए कोर मैननेट, कोर मैननेट आप देखेंगे, कोर मैननेट आप देखेंगे ये रहा, ठीक है। कोर मैननेट के अंदर ही यहाँ पे मैंने ऑलरेडी आपका OpenEx मैननेट है जो भी होगा आ, वहाँ पर जहाँ पर भी आपके टोकन आपको दिखाई दे रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप कोर मैननेट पे थोड़ा सा 0.1 या 0.2 कोर ज़रूर मंगा लेना, क्योंकि कोर ब्लॉकचेन पे लिस्ट है। जैसे मान के चलो हम कोई BNB chain का प्रोजेक्ट करते हैं तो वो BNB chain पे लिस्ट होता है, हमें थोड़ा सा वहाँ पे BNB चाहिए होता है। तो यहाँ पे हमें 0.1 0.2 के आसपास तक का कोर चाहिए। मेरे पास 0.18 कोर यहाँ पड़ा हुआ है।
ठीक है, ओ ई एक्स आप देख सकते हैं यहाँ पे जीरो चल रहा है, बट उसका रेट आप देखेंगे zero point zero one six six बहुत कम चल रहा है इस टाइम पे। चलिए कोई बात नहीं, रेट जो भी चल रहा है विड्रॉल प्रोसेस आपको क्लियर कर देते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे हब वाले ऑप्शन पे आना है, जो ये वाला हब वाला ऑप्शन है। हब वाले ऑप्शन पे आने के बाद आपको यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे और यहाँ पे ओ ई एक्स वाला ऑप्शन आपको दिखाई देगा, इस पर आपने क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। टोटल कितने कॉइन्स आपके यहाँ पे आए हैं और कितने डॉलर की उसकी वैल्यू बन रही है। हालांकि इन्होंने अभी सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन ट्वेंटी परसेंट का ही किया है, एट्टी परसेंट को ये धीरे धीरे आगे वेस्टिंग पीरियड में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। उसका भी मैं आपको अपडेट देता रहूंगा, उसका अपडेट आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगा, तो उसके लिए भी आप टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लें। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यहाँ पे हमें इस टाइप का ऑप्शन जो आ रहा है, इस पर हमने क्या करना है, रजिस्टर बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही हम रजिस्टर बटन पे क्लिक करेंगे, O E X not confirmed लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। तो अनलॉक वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। अनलॉक वाले ऑप्शन पे जैसे ही हमने यहाँ पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे कुछ भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे पेंडिंग का एक ऑप्शन भी दिखाई दे रहा था, उस पर मैंने क्लिक किया। तो जैसे ही मैंने पेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक किया तो देखिए on O E X confirmation success ये लिखा हुआ आ चुका है, ठीक है। और इसके बाद रजिस्टर का जो ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करें ना करें कोई फर्क नहीं पड़ता, यानी आपको रजिस्टर वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करके चेक करना है और पेंडिंग वाले ऑप्शन पे भी क्लिक करके चेक करना है। और जैसे यहाँ पे ये फाइव मतलब जितने भी टोकन्स हैं वो आपको दिखा रहा है कि रजिस्ट्रेशन सक्सेस हो गया। तो एक बार हम बैक जाके यहाँ पे देखेंगे, बैक जाएंगे हम यहाँ पे और यहाँ पे ओ ई एक्स पे गए हम गए थे, अब एयर ड्रॉप ऑप्शन में हम लोग जाते हैं। एयर ड्रॉप ऑप्शन में हम यहाँ पे जाते हैं, यहाँ पे चेक करते हैं कि हमें टोकन्स मिले हैं। तो फिलहाल तो हमें यहाँ पे टोकन्स नहीं दिखाई दे रहे हैं, हमें कोर ज़रूर दिखाई दे रहा है बट यहाँ पे टोकन हमारे को नहीं दिखाई दे रहे हैं। और थोड़ा सा वेट करते हैं हम यहाँ पे। तो आप देखेंगे कि मैंने कुछ नहीं किया, मैंने यहाँ पे सिर्फ पेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक किया था, रजिस्टर वाले बटन पे क्लिक किया था। उसके बाद मैं यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक करके बैक गया था और बैक जाने के बाद मैं एयर ड्रॉप सेक्शन में गया चेक करने क्या मेरे को टोकन्स मिले हैं नहीं मिले हैं। तो यहाँ पे टोकन्स नहीं मिले थे। इस तरीके से आपके साथ भी होगा, बैक करेंगे आप इसको, फिर ओ ई एक्स पे दोबारा से क्लिक करेंगे। जब आप दोबारा से क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेंडिंग और उसके बाद रजिस्टर वाले ऑप्शन की जगह पे क्लेम वाला ऑप्शन आ जाएगा। अब मैं क्लेम वाले बटन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। क्लेमेबल जो टोकन है आप देख सकते हैं ट्वेंटी परसेंट है, यानी total five thousand seven hundred nineteen में से ग्यारह सौ अड़तालीस टोकन बनते हैं ट्वेंटी परसेंट। तो ग्यारह सौ अड़तालीस टोकन क्लेमेबल है। क्लेम पे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पे क्लेमिंग पे क्लिक कर रहा हूँ तो आप देखेंगे कि ये जो क्लेम हो टोकन्स है वो क्लेमिंग ऊपर चालू हो चुकी है। ओ ई एक्स की जो क्लेमिंग है वो यहाँ पे स्टार्ट हो गई है, ठीक है। तो I think ये यहाँ पर अब क्लेम हो गए होंगे। और एक बार बैक जाके हम दोबारा से अपना चेक करते हैं क्या कि हमारे को टोकन्स एयर ड्रॉप सेक्शन में मिल गए हैं या नहीं मिल गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं एक बार।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पर 1.1488 लिखा है, मतलब ये 1 पॉइंट नहीं है वैसे, ये है 1148 टोकन जो हमारे को मिलने थे, जिनकी वैल्यू अभी इस टाइम पे 18 डॉलर के आसपास दिखा रहे हैं, ठीक है। तो यही जो टोकन्स हैं जो कि हम विड्रॉल कर सकते हैं। मैं दोबारा से OEX पे आपको ले जाता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे जो क्लेम का ऑप्शन है, आ, मतलब मैंने क्लिक किया था तो यहाँ से मैंने जब क्लिक किया था तो बार बार जब हम कितने बार भी क्लिक करें अभी हमेशा इसी टाइप से दिखा रहा है, लेकिन मेरे ये 1148 टोकन अनलॉक हो चुके हैं और अब ये मेरे एयर ड्रॉप सेक्शन में यहाँ पे पहुँच चुके हैं, ठीक है। एयर ड्रॉप सेक्शन में आप मेरे पास देख सकते हैं यहाँ पे zero point one seven four one core पड़ा हुआ है, ठीक है, थोड़ा सा कोर पड़ा हुआ है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे इसका रेट दिखा रहा है और यहाँ पे इस टोकन की वैल्यू दिखा रहा है। तो इस पे मैं क्लिक करता हूँ OEX पे, और जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा OEX पे तो ये आपको यहाँ पे अमाउंट दिखा रहा है कि अट्ठारह उन्नीस डॉलर की वैल्यू है इसकी टोटल, और इसको हम सेंड कर सकते हैं। अब सेंड कहाँ कहाँ कर सकते हैं, या तो हम किसी वॉलेट पे अगर इसको सेंड करना चाहें, जैसे कई लोगों ने मेटामास्क वगैरह पे आ, मतलब इसको ऐड कर रखा होगा ओपन एक्स को, तो आप इसे मेटामास्क वगैरह वॉलेट में भी अपने रख सकते हैं, ठीक है। या फिर आप इसको एक्सचेंज में सेंड करना चाहें तो आप इसे एक्सचेंज में भी सेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो हम सेंड वाले बटन पे क्लिक करेंगे। सेंड वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ, हम लोग यहाँ पर इस पे मैक्स पे क्लिक कर देंगे तो ये टोटल आ जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे रिसिप्टेंट एड्रेस बोल रहा है, तो यहाँ पे आप वॉलेट एड्रेस वगैरह या किसी एक्सचेंज का एड्रेस डाल सकते हैं। अभी हमारे हिसाब से इनकी तरफ से जो अनाउंसमेंट आई है वो सिर्फ आई है मैक्स ग्लोबल की। तो मैक्स ग्लोबल का जो अकाउंट है अगर आपके पास नहीं बना है, अगर बना हुआ है तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं बना है तो आप इसको बना लीजिएगा। यहाँ सर्च पे चलते हैं और सर्च में यहाँ पे देखते हैं ओपन एक्स, ठीक है। इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं ओपन एक्स। आप यहाँ पर देखेंगे O E X U S D T यहाँ पर चल रहा है जो कि तेरह परसेंट अभी प्लस में है। तो मेरे हिसाब से अभी हम इसका विड्रॉल ले लेते हैं, ठीक है। लेकिन इस कॉइन को यहाँ पे थोड़ा सा होल्ड कर लेंगे, और क्योंकि आठ दस डॉलर का कोई फ़ायदा है नहीं, हो सकता है कि बाद में ये कुछ पंप मार जाए और कुछ रेट हमें मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ से हम इसको बैक करते हैं और बैक करने के बाद यहाँ से हम इसको वॉलेट ऑप्शन में चलते हैं। वॉलेट ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर हमारे को डिपॉजिट का जो एड्रेस है इस पर क्लिक करना है और डिपॉजिट एड्रेस पे हम यहाँ पे ओ ई एक्स लिखेंगे, यानी ओपन एक्स लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर ओपन एक्स नेटवर्क आ गया, इसको हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे डैप जनरेट करके हमारे हमारे को यहाँ से इसका रिसीविंग जो एड्रेस होगा वो हमारे को ले लेना है। एड्रेस मैं कॉपी कर चुका हूँ फ्रेंड्स, और यहाँ पे हम उस एड्रेस को पेस्ट कर देते हैं और सेंड बटन पे हम लोग यहाँ पे मैक्स करके, यहाँ पे मैक्स करके हम सेंड बटन पे क्लिक कर देते हैं। अब सेंड करने पे के लिए हमारा कुछ अगर कोर होगा तो वो थोड़ा सा चार्ज होगा, अगर कोर नहीं है तो ये फिर यहाँ पे ट्रांजेक्शन आपको फी फेल बता देगा और यहाँ ये सेंड सक्सेस हो चुका है, ठीक है, ऐसा इनका कहना है। तो बैक चलते हैं हम और चेक करते हैं तो हमारे यहाँ से जो टोकन्स हैं वो ज़ीरो हो चुके हैं, ठीक है, यहाँ से ज़ीरो हो चुके हैं। और ये तो चलिए हो गया, ये तो आपका एयर ड्रॉप सेक्शन वाली बात हो गई। तो यहाँ पे हमारे जो टोकन्स हैं वो जीरो हो चुके हैं, इसका मतलब हमारे टोकन यहाँ से जा चुके हैं। और OEX वाला जो ओपन ये ऑप्शन मैंने बताया था, यहाँ पर भी आपके पास कुछ कोर होने चाहिए जब आप इस प्रोसेस को करेंगे। तो बिल्कुल बहुत ही माइनर में आपका जो कोर है वो हल्का सा डिडक्ट होता है। अगर कोर नहीं होगा तो ये फीस लो वाला प्रॉब्लम यहाँ पर भी आपको बताएगा। चलिए इसके बाद हम MEX से ग्लोबल में तो फ्रेंड्स देख सकते हैं पाँच से दस मिनट का टाइम आपको लगता है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप आ, एक ग्यारह सौ अड़तालीस जो टोकन्स हैं वो मेरे एम ई एक्स एक्सचेंज, ये देख सकते हैं एम ई एक्स एक्सचेंज है, यहाँ पे मुझे रिसीव ये हो चुके हैं, ठीक है। और आपकी मर्जी है इसको सेल करना चाहते हैं नहीं करना चाहते हैं, ये आपको स्पॉट वॉलेट्स में मिल चुके हैं आपके। अब इसको आप सेल करना चाहें कर सकते हैं, नहीं करना चाहें कर सक, रख सकते हैं, या फिर आप इसको अगर मेरे हिसाब से मैं तो देखो इतने कम मैं इसको बेचने वाला नहीं हूँ, शायद इसका रेट प्लस ही हो रहा है तो मैं इसको धीरे धीरे थोड़ा वेट कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। उन्नीस बीस डॉलर से क्या ही कमा लेगा, किसी को पाँच मिलेंगे किसी को दस मिलेंगे, हाँ। लेकिन काफ़ी सारे और बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर हैं जिनका आप साथ देते हैं, मेरा तो साथ आप देते नहीं हैं। उन लोगों का आ, लाखों में इसे यहाँ पर बना हुआ है, तो जिनका लाखों में यहाँ पे बना होगा तो आप समझ सकते हैं कि अगर ये 1100 कॉइन्स की वैल्यू ये है तो अगर एक लाख कॉइन होते हैं यहाँ पे तो ये डबल जीरो लग जाता, तो ये 1900 डॉलर भी हो सकते थे, ठीक है। तो डिपेंड करता है जिसने जितनी मेहनत की जो भी है। चलिए अब आपको सब कुछ समझ आ गया होगा, सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर जरूर किया कीजिए और कमेंट कमेंट ज़रूर अच्छे अच्छे कर दीजिए कीजिए। सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड हो रही हैं। Thank you so much, love you all.